1950 और 1960 के दशक में सुनील दत्त बॉलीवुड के सुपरस्टार बन गए थे। लोगों को उनकी फ़िल्में देखने का अलग ही चस्का लगा रहता था। अपनी हर फ़िल्म में वो अपनी संजीदा एक्टिंग से बोल्ड मैसेज देते थे। उन्होंने मदर इंडिया, साधना, इंसान जाग उठा, सुजाता, मुझे जीने दो, पड़ोसन जैसी कई हिट फ़िल्में दी। हर फ़िल्म में उनका अलग अंदाज, अवतार और तेवर देखने को मिला। वो एक्टिंग के साथ साथ राजनीति में भी कामयाब रहे। ये वजह है कि उनकी राजनीतिक विरासत को उनकी बेटी प्रिया दत्त आगे लेकर जा रही हैं। सुनील दत्त ने अपने एक्टिंग कैरियर में करीब 50 फ़िल्मों में काम किया। एक्टिंग कैरियर में सफल होने के बाद उन्होंने फ़िल्म प्रोड्यूस भी किया, लेकिन ये काम उन्हें रास नहीं आया। इस काम के चलते उनकी आर्थिक स्थिति काफ़ी बिगड़ गई। दरअसल सुनील दत्त फ़िल्म रेशमा और शेरा को प्रोड्यूस कर रहे थे और खुद इसमें लीड एक्टर भी थे। फ़िल्म को सुखदेव डायरेक्ट कर रहे थे, लेकिन सुनील दत्त को सुखदेव का निर्देशन खास पसंद नहीं आया। इसके बाद उन्होंने इस फ़िल्म को खुद डायरेक्ट करना फैसला कर लिया। सुखदेव के निर्देशन में फ़िल्म की शूटिंग काफ़ी हद तक पूरी हो गई थी, लेकिन सुनील दत्त ने इसे नए सिरे से शूट करने का फैसला किया। इस फ़िल्म के लिए उन्होंने काफ़ी बड़ा कर्ज भी ले लिया। एक और सुनील दत्त पर कर्ज था, वहीं दूसरी ओर फ़िल्म फ्लॉप हो गई। ऐसे में उन्हें बड़ा झटका लगा। फ़िल्म के पिटते ही लोग उनसे पैसे वापस मांगने लगे। इस बारे में बात करते हुए सुनील दत्त ने एक पुराने इंटरव्यू में बताया था, मैं उस वक्त दिवालिया हो गया था। मुझे अपनी कारें बेचनी पड़ी और मैं बस में सफ़र करने लगा था। मैंने बस अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने के लिए एक कार रखी थी। मेरा घर तक गिरवी था। कई मेहनत के बाद सुनील दत्त इस मुश्किल वक्त से निकल गए और उनकी आर्थिक स्थिति दोबारा बेहतर हुई। इस वक्त उन्हें पत्नी नरगिस और बच्चों का साथ मिला था। बता दें कि सुनील दत्त का जीवन बचपन में भी आसान नहीं था। उन्होंने बचपन के दिनों से ही कई उतार चढ़ाव देखे। पाँच साल की छोटी उम्र में ही उन्होंने अपने पिता को खो दिया था। जैसे तैसे ही उनकी पढ़ाई पूरी हो सकी। जय हिंद कॉलेज मुंबई में उन्होंने हायर एजुकेशन के लिए एडमिशन लिया। पढ़ाई के साथ ही पेट पालने के लिए उन्होंने काम की तलाश शुरू कर दी।
इस तलाश में उन्हें बस कंडक्टर की नौकरी मिली और वो इसे करने लगे। कुछ दिनों तक इसे करने के बाद उन्होंने रेडियो जॉकी के तौर पर काम किया। कई सालों तक इसे करने के बाद उन्हें पहली फ़िल्म हाथ लगी। साल 1955 में उन्हें उनकी पहली फ़िल्म रेलवे प्लेटफॉर्म में काम करने का मौका मिला।